हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राहुल, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Rahul tech tips में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं फेसबुक के एक नए अपडेट के बारे में। दोस्तों, जिसमें आपको दो बहुत ही कमाल के फीचर मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो को चलिए बिना कुछ देरी किए हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आपको बता देते हैं कि वो कौन से दो फीचर हैं जो आपको फेसबुक को अपडेट करने पर मिलेंगे और आप उन फीचर्स का कैसे यूज करोगे। तो दोस्तों, उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। और दोस्तों, आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हो तो यार फॉलो कर लेना। मेरा यूज़र नेम है rahul tech tips zero one, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर प्ले स्टोर ओपन कर लेता हूँ। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर सर्च बार में टाइप कर लेना है फेसबुक। दोस्तों, जैसे ही आप टाइप करके सर्च करोगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको फेसबुक अपडेट कर लेना है। दोस्तों, जहाँ पर ओपन लिखा हुआ है, यहाँ पर आपके मोबाइल फ़ोन में हो सकता है अपडेट आया हो, तो दोस्तों आपको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने से होगा क्या कि जो दो नए फीचर फेसबुक में जुड़े हैं वो आपको सबसे पहले मिल जाएंगे। तो दोस्तों चलिए अब मैं फेसबुक को ओपन कर लेता हूं और मैं आपको वो दो फीचर बता देता हूं कौन से हैं और आप उन फीचर्स का कैसे यूज करोगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने फेसबुक को ओपन कर लिया है। फेसबुक को ओपन करने के बाद सिंपली आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ थोड़ा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको ऊपर तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों मैं आपको इन तीनों ऑप्शन के बारे में स्टेप बाय स्टेप बता देता हूं कि कौन सा ऑप्शन किस तरीके से काम करता है। दोस्तों फर्स्ट है होम का। दोस्तों जब आप होम पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने जो पेज होंगे जिनको आपने फॉलो किया हुआ है और दोस्तों जो आपके फ्रेंड होंगे उन सभी की पोस्ट दिखेगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगला ऑप्शन है फेवरेट का। तो दोस्तों मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद सिंपली आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे कि मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा सेटअप फेवरेट्स। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको उन लोगों को ऐड करना है जिनको आप अपनी फेवरेट लिस्ट में ऐड करना चाहते हो। तो दोस्तों मैं यहाँ पर फटाफट दो तीन लोगों को ऐड कर लेता हूँ। ऐड करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा पेजेस। तो दोस्तों आप इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद आपको जो फेवरेट पेज लगे आपको उन्हें ऐड कर लेना है। दोस्तों ऐड करने के बाद सिंपली यहाँ पर जब आप, आप फेवरेट पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आपने जिन लोगों को फेवरेट की लिस्ट में ऐड किया हुआ है तो दोस्तों आपको अब उन्हीं की केवल पोस्ट दिखाई देंगी। तो दोस्तों ये बहुत ही कमाल का फीचर फेसबुक में ऐड हुआ है।
और दोस्तों यहाँ पर अगला आपको फीचर मिलता है रिसेंट का। तो दोस्तों मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपने जिन पेज को फॉलो किया हुआ है और दोस्तों आपके जो फ्रेंड हैं फेसबुक पर, उन लोगों ने जो रिसेंट में पोस्ट किया हुआ है आपको वो सभी पोस्ट यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो दोस्तों ये तीनों फीचर बहुत ही कमाल के फीचर हैं। दोस्तों पहला जो फीचर है होम का, ये पहले से ही था, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो दो नए फीचर ऐड हुए हैं ये बहुत ही तगड़े फीचर मुझे लगे। दोस्तों आपको ये फीचर कैसे लगे आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप इन दोनों फीचर्स के बारे में बताने का पूरा प्रयास किया। दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। और दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हो तो यार फॉलो कर लेना। मेरा यूजर नेम है rahul tech tips zero one, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो यार तब तक के लिए बाय।